दोस्तों, पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड के साथ जुड़े हुए लगातार ही 10th और 12th बोर्ड के जो स्टूडेंट्स हैं ना, वो हमें पूछ रहे हैं कि उनके जो DigiLocker के ऊपर सर्टिफिकेट हैं वो कब तक आ जाएंगे। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए ही होगी, आपका इंतजार हुआ खत्म। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरह से आप अपने DigiLocker Certificate को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, हम आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताएंगे किस तरह से आप अपने सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमें क्या करना होगा जी, हमें DigiLocker की ऑफिशियल website को ओपन करना होगा। देखिए दोस्तों, मैंने DigiLocker की ऑफिशियल website को ओपन किया हुआ है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। आप क्या कर सकते हैं, अपने मोबाइल फोन में DigiLocker ऐप जो है प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं, उसमें भी यही प्रोसेस फॉलो करना होगा। तो सबसे पहले ऊपर देखिए आपको साइन इन साइन अप दिखाई दे रहा होगा। अगर तो आपका ऑलरेडी अकाउंट है तो साइन इन करना होगा, अदरवाइज आप साइन अप कर सकते हैं। साइन अप में कुछ टर्म एंड कंडीशंस हैं, जैसे आपका आधार कार्ड पूछा जाएगा, फिर उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा जो आपके आधार के साथ मोबाइल नंबर लिंक होगा। मैं डायरेक्ट साइन इन करता हूं। देखिए जैसे दोस्तों मैं साइन इन करता हूं तो मेरे सामने कुछ इस तरह का कॉलम खुल के आ गया। उसमें मुझसे पूछा जा रहा है जी कि सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर या आधार नंबर फिल कीजिए, उसके बाद 6 डिजिट पिन जो हमने रखा होगा वो फिल कीजिए। तो मैं आधार नंबर पहले फिल करता हूं।
हाँ जी, तो दोस्तों कैसे हैं आप? मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त गगनदीप, आपके अपने फेवरेट चैनल GdTechy से।
उसके बाद 6 डिजिट जो पिन है वो भी मैं फिल कर देता हूं। फिर मैं साइन इन करता हूं जी। तो साइन इन करने के बाद तो देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने साइन इन किया तो साइन इन करने के बाद क्या हुआ जी, ओटीपी वेरिफिकेशन के लिए जो मैसेज है वो मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल पे आ जाएगा। ओटीपी आ चुका है, मैं ओटीपी फिल करता हूं। देखिए ओटीपी मैं फिल करूंगा। ओटीपी फिल करने के बाद मैं सबमिट करता हूं। सबमिट करने के बाद हमारे सामने इंटरफेस खुल जाएगा। उस इंटरफेस में आप सबसे पहले इस तरह का व्यू देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आप मोबाइल से कर रहे हैं तो मोबाइल में भी कुछ इस तरह का इंटरफेस ही खुलेगा। जो आपके इश्यू डॉक्यूमेंट होंगे वो भी आपको दिखाई देंगे। अदरवाइज क्या होगा जी, आपको करना होगा सर्च डॉक्यूमेंट पे क्लिक। सो जैसे आप सर्च डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपको सर्च की ऑप्शन दिखाई देगी। वहां पे आपको सर्च करना होगा पंजाब स्कूल।
सो, जैसे आप पंजाब स्कूल सर्च करेंगे तो देखिए मल्टीपल ऑप्शंस आ गई, क्लास फिफ्थ की मार्कशीट, एट्थ की मार्कशीट, टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट और माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो है जो पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की ओर से जारी किए गए हैं। मान लीजिए मैं एक लिंक पे क्लिक करता हूं, जैसे कि ट्वेल्थ पे, तो ट्वेल्थ पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने ऑप्शन आ गई जी रोल नंबर और ईयर भरिए, मतलब कौन से साल में आपने पास आउट किया है। तो आपको अपना रोल नंबर और साल फिल करना होगा, उसके बाद सबमिट करना होगा। लेकिन यहीं पे आपको कुछ रिस्ट्रिक्शंस या कह लें इंस्ट्रक्शंस दिखाई देंगी। देखिए, Punjab school education board has made available class fifth, eighth, tenth and twelfth certificate cum detail marksheet in DigiLocker, which can be pulled by students into their account. The year of which the certificate are available as follow: class fifth 2018 से लेके 21 तक, क्लास एट्थ की 2018 से लेके 21 तक, क्लास टेंथ की 18 से लेके 22 तक और क्लास ट्वेल्थ की 18 से 21 तक। मतलब दोस्तों आपको मैं बता दूं कि क्लास टेंथ के जो सर्टिफिकेट हैं वो 18 से लेके 22 तक, मतलब 2022 के सर्टिफिकेट तक अपलोड हो चुके हैं। मतलब साफ हो चुका है कि टेंथ बोर्ड के जो सर्टिफिकेट हैं वो DigiLocker पे आ चुके हैं। बाकी दोस्तों जैसे ही प्लस टू के आएंगे हम आपको अपडेट कर देंगे। इसके अलावा फिफ्थ और एट्थ के आएंगे हम आपको तो भी अपडेट कर देंगे। लेकिन हमने आपको प्रोसेस बता दिया किस तरह से आप अपने DigiLocker एप्लीकेशन के थ्रू, चाहे वो वेब से हो, website के थ्रू, आप अपने सर्टिफिकेट जो है डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी दोस्तों यही एक प्रोसेस था। अगर आपको फिर भी कोई टॉपिक ना पता चला हो तो आप हमें comment के माध्यम से पूछ सकते हैं। सो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज शेयर comment के जरिए जरूर बताइएगा।